हेलो dear student, welcome to our YouTube channel. आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ बोर्ड CGBSE class tenth के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं 10 मार्च को, जो कि गणित का पेपर होगा। जस्ट होली के बाद आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप सभी के लिए कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो आपको बहुत अच्छे मार्क्स दिला सकते हैं, उसकी पूरी डिटेल हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। पूरा का पूरा जानकारी हम यहाँ लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा ये वीडियो। और ये जो 10 मिनट 5 मिनट जो भी समय आपको निकाल करके देख रहे हैं वो आपके लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। यदि आप, आपको डर है मैथ्स के लिए कि क्या किया जाएगा, कैसे आएगा, कौन-कौन से टॉपिक पे फोकस करें, भाई मैंने अभी तक नहीं पढ़ा, क्या करें, 2 दिन में कैसे करें, हाँ हम कितने दिन में अच्छे से तैयारी कर लें और अच्छे मार्क्स कैसे ला पाएँ, अगर वो सब इतने सारे सवाल आपके मन में अगर हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। काफ़ी दिनों से हमारे इस यूट्यूब चैनल पर वीडियो नहीं आ पा रहा था, इसके लिए मैं आप, आप सभी प्यारे विद्यार्थियों को सॉरी कहूँगा, क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी हो गया था अपने जॉब रिलेटेड काम से, है ना। तो आप सभी के लिए आ, मैं ये वीडियो ला रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है और आगे कंटिन्यू आपको वीडियो आ, मैं प्रोवाइड करते रहूँगा अपने इस यूट्यूब चैनल पर। तो किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसा हम आ, शुरू से हेल्प कर रहे थे आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, वैसा ही हम यहाँ पे आगे भी करते रहेंगे। आप जुड़े रहिएगा बस हमारे चैनल के साथ। तो देखो, सबसे पहले क्लास टेंथ के सभी बच्चों के लिए आ, हमारा ये आज का जो टॉपिक है कि दो दिन भी पढ़कर आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। अंतिम दिन में आपको क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे आपको अपनी पढ़ाई करनी है, वो सब हम यहाँ देखेंगे। और ऐसे टॉपिक जिनसे डायरेक्ट प्रश्न आपके परीक्षा में आएंगे, जो पेपर होगा आपका 10 मार्च 2023 को होली के बाद, उसके उसमें आपका क्वेश्चन जो है डायरेक्ट फंसने वाला है यहाँ से, तो आप ज़रूर ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। चलो आगे चलते हैं इस, इस वीडियो में हम। तो देखो, आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पहले मैं बता देता हूँ, फिर आपको कुछ पेपर भी दिखाऊंगा जिसमें से क्वेश्चन कैसे आते हैं। सॉल्यूशन तो नहीं कराऊंगा क्योंकि सॉल्यूशन ऑलमोस्ट आप सभी के पास होगा, और नहीं होगा तो मुझे ज़रूर बताना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और जो है टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप ग्रुप में, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूंगा। इनकेस अगर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नहीं दे, नहीं भी दे पाता हूं तो आप जो है टेलीग्राम चैनल पे तो जुड़ ही सकते हैं, सर्च कीजिएगा बिल्कुल शिक्षा संगवारी हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है, उसी नाम से ऑफिशियल चैनल आपको मिलेगा, ठीक है। वहाँ आप ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं हमसे किसी भी तरह से। और कोई किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको डाउट होता है कि इसका सॉल्यूशन कैसे होगा, तो वो भी आप यहाँ से आ, देख पाएंगे, है ना। तो ज़रूर आप जुड़िएगा टेलीग्राम चैनल में। तो देखो, सबसे पहले मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करता हूँ जिनमें से क्वेश्चन श्योर शॉर्ट आने वाले हैं आपके एग्जाम में। तो देखो, सबसे पहला टॉपिक यहाँ पे मैंने रखा है कंस्ट्रक्शन, रचना। तो आप सबसे पहले ये रचना कर लीजिए, रचना जो कि आता है 5 नंबर के लिए, है ना। तो रचना जरूर आप कर लीजिए। रचना में आपको क्या करना है मैं बता रहा हूँ, अंतःवृत्त या परिगत वृत्त, ठीक है, इन सर्कल या सरकम सर्कल, ठीक है। तो ये दोनों करना है आपको, परिगत वृत्त या वृत्त का, ठीक है, परिगत वृत्त, ठीक है, या अंतःवृत्त, ये दोनों आपको आता है। अगर इसमें से किसी को भी कोई डाउट हो तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितना ज़्यादा आप, आपको क्वेरी है ना वो सारे के सारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा तो मैं आपको उसका सॉल्यूशन दे पाऊँगा। और अगर टेलीग्राम चैनल से जुड़ पाते हैं तो और बेहतर होगा, क्योंकि वहाँ मैं डायरेक्ट सॉल्यूशन वहाँ प्रोवाइड करा पाऊँगा। क्लियर है। वैसे ही देखो अंतःवृत्त या परिगत वृत्त से एक क्वेश्चन श्योर है आपके आने हैं, ठीक है। इसी प्रकार हम आलेख में भी चलेंगे। क्लियर है। देखो इसी प्रकार आलेख से भी क्वेश्चन एक श्योर है आने वाले हैं आपके एग्जाम में। आलेख जिससे ग्राफ मिलेगा आपको, ग्राफ पेपर में ग्राफ ड्रॉ करना होगा, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से आपका लाइन सीधा भी हो सकता है, आपका लाइन जो इस तरह से स्ट्रेट भी हो सकता है। इस तरह से एक ये वाला क्वेश्चन भी है जिसमें से आपको इस तरह का कर्व दिखाई देता है, ठीक है। आ, तो इस तरह के क्वेश्चन जो है, एक टमाटर वाला क्वेश्चन है, ज़रूर आप देखिएगा। टमाटर एक पेट्रोल वाला क्वेश्चन है, वो तो आप सभी ने अच्छे से पढ़ा भी होगा, है ना। और एक साधारण ब्याज वाला सवाल है, वो सवाल जो है जितने भी सवाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं लेकर के आऊँगा, लेकिन अभी टॉपिक बता रहा हूँ। अभी आगे मेरे पास क्वेश्चन पेपर है, वो क्वेश्चन पेपर मैं आपको दिखाऊंगा और इनमें से किस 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 टाइप के क्वेश्चन को एकदम श्योर शॉर्ट आपको करना है। टिक लगा लीजिएगा अगर आपने गाइड पकड़ रखा तो गाइड में, या तो इस क्वेश्चन को जरूर लिख लीजिएगा। ओके, आगे आते हैं बैंकिंग। बैंकिंग से तो भाई कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है। बैंकिंग और कराधान से आता है। मैं कहता हूँ आप कराधान नहीं जानते, नो प्रॉब्लम, कराधान को पूरा छोड़ो, आप बैंकिंग में जाओ। बैंकिंग में आप आवर्ती जमा खाता या सावधि जमा खाता के सवाल करो, ठीक है। तो आवर्ती और सावधि जमा दोनों को पढ़ के जाना, क्योंकि इसके और इसमें ऑप्शन मिलेगा, लेकिन ऑप्शन में आपको कर मिलेगा टैक्स, लेकिन टैक्स को बिल्कुल नहीं पढ़ना है आपको। मैं सिरे से खारिज करने कहता हूँ। आप आवर्ती या सावधि जमा खाता में अगर दोनों के फॉर्मूले अच्छे से याद कर लेते हैं और समझ लेते हैं इसके क्वेश्चन कैसे बनते हैं, एक एक क्वेश्चन करने, खाली एक एक क्वेश्चन आपने कर लिया अच्छे से समझ करके, तो फिर नो प्रॉब्लम, पूरा आप कंप्लीट बना पाओगे इसको बैंकिंग को। इसी प्रकार देखो माध्य माध्यिका और बहुलक से क्वेश्चन श्योर है, यहाँ से भी बड़े क्वेश्चन आने वाले हैं, टेबल वाला भी हो सकता है, ठीक है, सारणी में जो दिया रहता है इस तरह से, ठीक है, या तो एक नॉर्मल क्वेश्चन भी हो सकता है, तो छोटे क्वेश्चन भी यहाँ से आते हैं और जो है बड़े क्वेश्चन चार नंबर के लिए भी यहाँ से पूछे जाते हैं। तो माध्य माध्यिका या बहुलक के तीनों के जो सूत्र है वो अच्छे से आप याद कर लीजिएगा, और जो F zero, F one, F two किसको लेते हैं वो अच्छे से समझ लीजिएगा, एन बाई टू कैसे निकालते हैं वो भी अच्छे से समझ लीजिएगा। तो सारी की सारी चीज़ें जो है आपको उसमें समझना है, बस इतना ही है। एक एक क्वेश्चन करने हैं आपको, सबके एक एक क्वेश्चन, लेकिन समझ के करने हैं। क्लियर है ना? आप समझ पाओगे ना अगर अच्छे से तो आपको कोई भी क्वेश्चन दे दिया जाए आप बना लोगे, ठीक है। आगे और चलते हैं। देखो समानुपात, समानुपात एकदम आसान सा चैप्टर है ये, और इसके क्वेश्चन आने ही वाले हैं के नियम वाला। अब ये के नियम वाला कौन सा क्वेश्चन है मैं आपको आगे बताऊंगा, मेरे पास क्वेश्चन पेपर है। तो के, के रूल जो होता है ना वो वाला एक क्वेश्चन श्योर है आगे आने वाले। देखो क्वेश्चन पेपर है मेरे पास, मैं बताऊंगा, टिक लगा लेना जरूर। समांतर श्रेणी के भी वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एकदम श्योर शॉर्ट आपके पेपर में आने वाले हैं। समांतर श्रेणी जिसको अरिथमेटिक प्रोग्रेशन करते हैं कहते हैं, उसके भी क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं। थेल्स प्रमेय या पाइथागोरस प्रमेय एकदम याद कर लीजिएगा, इसको तो रट लीजिए। अगर मैं कहता हूँ कि आपको समझ नहीं आ रहा है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी लास्ट के डे में अंतिम दिनों में आप रट लो भैया, इसको इतने बार बना डालो, इतने बार बना डालो कि बस ये आपको याद ही हो जाए, ठीक है। तो अभी मैं ये एडवाइस इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम है, समझ रहे हैं ना। बाद में कोई वीडियो देखेंगे तो इसको कोई आ, ऐसा ना समझे कि कोई ये सर क्या बोल रहे हैं मैथ्स को रटने। तो यहाँ पे समझिएगा आपको, क्योंकि आप यहाँ पे कुछ नया नहीं कर सकते। आपके पास दो दिन का समय, हार्डली होली आप खेलेंगे, होली का त्यौहार भी मनाओ अच्छे से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, होली का त्यौहार मनाओ। उसके बाद आपको आ, जो है दस तारीख को पेपर है, नौ तारीख को जो है पूरा आपको मिलेगा बेहतरीन तैयारी करने के लिए। नौ को अगर आपने अच्छे से कर लिया, यूटिलाइज किया ना, तो ये टॉपिक तो मैं कहता हूँ दो घंटे या तीन घंटे में पूरे कवर है जितना मैं बता रहा हूँ। एक चक्री चतुर्भुज का क्वेश्चन आने वाला है। चक्री चतुर्भुज का आप सभी जानते हो, एक थ्योरम है, एक, एक प्रमेय है, चक्री चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। वो वाला सवाल आपका जरूर आता है पेपर में। चक्री चतुर्भुज जो एक वृत्त के अंतर अंदर रहता है, क्वाड्रिलेटरल जो रहता है सर्कल है ना, वो आपको करना है। उसमें से एक एक सवाल यहाँ से फंसते हैं। और एक जो है गोले का क्षेत्रफल और आयतन, तो गोला, बेलन और शंकु, इसमें का पाठ जो है, जो अध्याय है उसमें का एक सवाल आएगा, लेकिन गोले के चांसेस ज़्यादा रहे हैं और मेरे को भी लगता है कि गोले के क्वेश्चन आ सकते हैं, पर भी आप जो है बेलन और शंकु का भी सूत्र जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि सारी चीज़ें वहाँ पे मेंशन की होती है। क्षेत्रफल निकालना है या आयतन निकालना है और क्या क्या निकालने के लिए क्या ज़रूरत होगा, ये सब चीज़ें हम जो है वहाँ पर देख पाएंगे अच्छे से। तो ये कुछ नौ टॉपिक मैंने रखा है। अब देखो आपके सामने एक क्वेश्चन पेपर लेकर के आ रहा हूँ मैं, जो आ, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको टिक लगाते चलिएगा। ओके, आ, सारा सॉल्यूशन प्रोवाइड कराना पॉसिबल नहीं है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आपका टाइम भी ज़्यादा जाएगा, है ना। और आप जो है अगर चाहते हैं कि इसका सॉल्यूशन भी, मैं ये सोच रहा हूँ देखो कि आपके पास सॉल्यूशन है, इन केस अगर नहीं भी है तो आप जो है टेलीग्राम चैनल को, टेलीग्राम ग्रुप है हमारा जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे आप डायरेक्ट हमसे पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलो तो उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा ऐसा उम्मीद है, नहीं मिलेगा तो मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। चलो मैं क्वेश्चन पेपर आपके सामने ला रहा हूँ एक। तो ये आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा होगा, है ना, ये है क्वेश्चन पेपर सेट ए का, है ना, मैथ्स का। अब यहाँ पे आपका पेपर ऐसा ही आता है। देखो ये जो है प्रीवियस ईयर का पेपर है, ध्यान रखिएगा, कोई अभी पेपर आउट हो गया बिल्कुल नहीं कहेंगे, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर का पेपर है, ये प्रीवियस ईयर का पेपर दिखा रहा हूँ मैं, प्रीवियस ईयर का पेपर जो आपका आ, हुआ था बोर्ड एग्जाम, उसका मैं बता रहा हूँ, क्योंकि इसमें से कुछ क्वेश्चन जो है डायरेक्ट आपके आने वाले हैं, ठीक है। तो एक इस तरह का क्वेश्चन आएगा देखो, जिसमें से आपको पूरा कोण वाला है, देख लिखते जाइएगा टॉपिक जो है, पूरा कोण वाला एक सवाल जरूर आएगा, छोटे नंबर में भी हो सकता है, बड़े नंबर में भी हो सकता है, पूरा कोण का एक सवाल, ठीक है। आगे और चलते हैं, इसी तरह से आपको एक और सवाल यहाँ पे दिखाई देगा, शून्यकों का योगफल और शून्यकों का गुणनफल। तो अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा वाला एक सवाल जरूर आने वाला है, पक्का आने वाला एक सवाल ऐसा भी, ठीक है। और आगे आते हैं, ठीक है, और आगे आते हैं तो यहाँ आपको दिखाई देगा एक वर्ग समीकरण का क्वेश्चन तो ठीक है, वहाँ से भी आएगा। और मैं यहाँ पे ला रहा हूँ देखो आ, ये जो है, हाँ, एक समांतर माध्य का क्वेश्चन आएगा। समांतर माध्य जानते हैं ना, ए प्लस बी बटे दो, ठीक है। समांतर माध्य अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में आपने पढ़ा है, ए प्लस बी बटे दो वाला सूत्र जो लगाते हो समांतर माध्य का सूत्र, वो भी आने वाला है, श्योर है, पक्का समांतर माध्य का एक सवाल आएगा, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पे अनुपात से तो ऐसे ऐसे सवाल जरूर आएंगे कि थर्ड प्रपोर्शन क्या होगा, तृतीय अनुपात क्या होगा, थर्ड प्रपोर्शन क्या होगा, चतुर्थ अनुपात या फोर्थ प्रपोर्शन क्या होगा। ऐसे क्वेश्चन भी लगातार आपके एग्जाम में आ रहे हैं, आगे भी आएंगे। एक इस टाइप का क्वेश्चन है उसको जरूर देखिएगा। अक्ष पर स्थित कोई निर्देशांक दिया है आठ शून्य, तो ये कौन से अक्ष पर स्थित होगा, तो ये एक्स अक्ष पर हो। अगर यही जीरो आठ होता तो ये वाई अक्ष पर स्थित होता, क्योंकि वहाँ यहाँ वाई का मान दिया है, यहाँ एक्स का मान दिया है, वाई का मान यहाँ जीरो है, इसलिए ये एक्स अक्ष पर स्थित है। अगर इस बिंदु की बात करें, इस बिंदु की, तो ये वाई अक्ष पर स्थित है क्योंकि एक्स का मान जीरो है। इस तरह के सवाल आपके बनने ही वाले हैं, ठीक है। एक सवाल ये देखो, इस तरह का सवाल आप सभी बना लीजिएगा, जरूर आने वाला है ये वाला सवाल भी, ठीक है। आगे एक प्रवणता वाला सवाल है, ढाल रेखा है कि प्रवणता, स्लोप या ढाल से संबंधित एक सवाल आपका जरूर आएगा। और आगे मैं बता रहा हूँ, देखो इस तरह के छोटे सवाल, माध्य का माध्य या बहुलक में से एक छोटा सवाल ऐसा आएगा, एक बड़ा भी आएगा, ठीक है। उसके बाद और आगे आएंगे यहाँ पे तो एक जो है मूलों की प्रकृति या विभेदक ज्ञात कीजिए, विभेदक वाला सवाल आ सकता है, विभेदक या विविक्त कर, विभेदक या विविक्त कर डिस्क्रिमिनेंट का क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से, ठीक है। और आगे चलेंगे तो देखो यहाँ पे मैंने कहा था गोले का, गोले का या अर्धगोले का सवाल आना ही है, तो इस तरह का सवाल पूछता है गोले या अर्धगोला से, ठीक है। एक बेलन का सवाल यहाँ पे देख सकते हो चार नंबर के लिए, या तो बेलन रहेगा या तो शंकु रहेगा या तो गोला रहेगा। तो ये तीन टॉपिक है, बेलन, शंकु या गोले का सवाल पक्का आता है, चार नंबर आपको मिलने वाले होते हैं। जो टॉपिक मैंने बताया कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ पा रहे होंगे। एक देखो इस तरह का आपको यहाँ पे एक टेबल दे दिया है, यहाँ पे आपको माध्य ज्ञात करने बोला है, मीन, फाइंड द मीन बोल रहा है। एक बड़ा सा सवाल है यहाँ पे, बड़ा वाला सूत्र लगाना है आपको, है ना, summation F X, summation of F I X I upon summation of F I, ये वाला सूत्र लगा करके बनाना है। तो ये सब आप जानते हैं, ठीक है। अगर ये नहीं बनता है तो आप बहुलक भी ज्ञात कर सकते हैं, नीचे अथवा दिया हुआ है, अथवा में बहुलक मॉड ये दिया हुआ है, तो मॉड ज्ञात करने का भी सूत्र आप यहाँ पे लगा सकते हैं। इसी तरह से आगे देखें, ठीक है, तो ये जो है थेल्स प्रमेय लिखा हुआ है, देखो मैंने बार बार आपको कहा कि थेल्स प्रमेय आएगा ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थेल्स प्रमेय या तो पाइथागोरस प्रमेय में से श्योर है, इसके स्टेटमेंट लिख के दे दिया तो डरना नहीं है, थेल्स प्रमेय ही है। इसी को आधारभूत समानुपाती प्रमेय भी कहते हैं, इसको बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम भी कहते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इसके क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ पे जो सिद्ध करने वाला सवाल दिया है वो चाहो तो ये आप स्किप कर सकते हो, लेकिन फिर भी अगर आपने पढ़ा है पहले तो ज़रूर पढ़ें, ठीक है। जो अभी एक दो दिन के लिए जो पढ़ रहे हैं एकदम से बस हाँ एक दो दिन में अब हमको पूरा करना है, ऐसे इस विद्यार्थियों के लिए मैं बता रहा हूँ। एक जो है समदूरस्थ वाला सवाल जरूर आएगा, ठीक है। तो दूरी संबंधी सवाल, बिंदुओं की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, under root Y two minus Y one या x two minus x one को पहले लिख दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। Y two minus y one whole square plus x two minus x one whole square, इसका सूत्र भी आपका पक्का है, आने वाला है, ठीक है। आगे और आते हैं, इधर आएंगे तो एक आलेख, मैंने कहा आलेख वाला क्वेश्चन है, देखो आलेख वाला एक आलेख खींची, आलेख का भी एक सवाल आएगा। सावधि जमा खाता या आवर्ती जमा खाता से एक क्वेश्चन श्योर है, आने वाले हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, ये जरूरी नहीं कि पद्मनी वाला ही आए, कई सारे क्वेश्चन होते हैं इसमें से। कर वाला जो अथवा में आएगा उसको बिल्कुल नहीं बनाना है, मैंने आपको मना किया है ये बनाने, ठीक है। आगे पाँच नंबर में देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन आपका जो आएगा वो परिगत वृत्त या अंतःवृत्त से जरूर आने वाला है। अथवा में आपको एक, अ, सिमिलर ट्रायंगल या समरूप चत-, समरूप त्रिभुज बनाने का आपको भी, अ, एक क्वेश्चन यहाँ पे मिलेगा, लेकिन आप अगर अंतःवृत्त या परिगत वृत्त बना के आते हैं तो उसमें आपको अथवा को बनाने का जरूरत नहीं है। क्लियर है। एक ये समांतर श्रेणी का जो छः नंबर का क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा चांस है, इस बार भी इस सवाल के पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसी को बस रटना नहीं है, ठीक है। हाँ, ठीक है, चलो, आ, और आगे चलते हैं। एक और, एक और, एक और, एक और सवाल हम लोग देखते हैं, एक और सवाल देखते हैं जल्दी से। देखो यहाँ पे एक लास्ट सवाल आपको दिखाई देगा, ये त्रिकोणमिति का सवाल है जिसमें से ऊंचाई और दूरी वाला सवाल है। या तो ये सवाल बिल्कुल आप अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइएगा, ये वाला सवाल ही कह रहा हूँ। या तो एक ऊंचाई दूरी है जिसमें पेड़ टूटने वाला एक सवाल है, उदाहरण का पेड़ टूट जाता है ना, वो ब्रोकन ट्री वाला एक सवाल है, पेड़ टूटने वाला सवाल, वो बहुत ज़्यादा चांस है। तो ये सभी के सभी क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना बता दिए हैं, ठीक है। आप ज़रूर से ज़रूर उन सबको टॉपिक को लिख लीजिए, या आप अपने, अ, अ, गाइड पे या क्वेश्चन आपका या अपने बुक रखा होगा उस पर आप उस क्वेश्चन पे टिक लगा लीजिए, ठीक है। अगर एक बार में समझ नहीं आ रहा तो वीडियो दोबारा दोबारा रिपीट कर सकते हैं। किसी भी तरह का डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और अगर इसका सोल्यूशन चाहिए तो मैंने आपको रास्ते बता रखे हैं क्या करना है, आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। और लगातार वीडियो आपको मिलते रहेंगे, क्योंकि अभी आपका साइंस का भी पेपर होना है, तो मैं बिल्कुल आपको, अ, यहाँ पे गाइडलाइन देते रहूँगा, ठीक है। कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाऊं ताकि आपका एग्जाम में बहुत ज़्यादा फायदा हो। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए, सारे बच्चों को आप शेयर ज़रूर करिएगा इस वीडियो को, जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतना ही मज़ा आता है, और ऐसे विद्यार्थियों का डिमांड भी देख करके हम, अ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाते हैं। ओके, तो ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिए इसको अपने सारे ग्रुप में, अपने सारे दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ।